वेलकम तू जीवन जोती क्लासेज और मैं हूँ विकेश कुमार तो आज हम बात करने वाले सैनिक स्कूल इंट्रेंज इजाम सिलेवर्ज फोर क्लास नाइन्ट इंट्रेंज लेंज का अगर आप देखेंगे कि आप क्लास एट के स्टूडेंट है और क्लास नाइन के लिए सै स्लेवर्ज में इंट्रेंज लेंज नहीं है तो इस बज़र से थोड़ी प्रोब्लम यहां पे आती है बाकि जो अप्रॉस्मेर्ज लेवर्ज जो है सैनिक स्कूल का क्लास एट का ही है तो जो बच्चों का बेसिक कॉंसेप्ट के लिए और थोड़ा मेहनत कर लेते हैं तो सब्सक्राइब करेंगे तो जो सबसे पहला चीज है यहां पर इंटेज लेंज को तीन पार्ट में डिवाइड़ेड है इन लोजी पैटर्न बेस्ट और क्लासिफिकेशन व्यूज्वल लॉजिक एन रिजीज निंग के अंदर मैटमेटिकल एन भरवल दोनों तरह के रिजनिंग है पैटर्न में एस्पैटियल एन मैथमेटिकल है बाकी है क्लासिफिकेशन व्यूज्वल लॉजिकल एन रिजीज निंग ठीक है तो इस तरह के हैं इंटेज लेंस में तो जो सबसे पहला टॉपिक आता है जिस कर रहे हों मिलेतरी इस्कोल नवोदे इसकोल सेनिक इसकोल या किसी भी कंपरेटिव इस जांप के लिए या तो Ec किसी भी कमपटेटिव के लिए आपके कर रहे हैं तो यह उसमें होता ही है कोडिन एंडिकोडिन बस लेबल की बात है कि किस के लिए कितना ज्यादा लेबल है लेकिन दोनों का बेसिक से में तो सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि ABCD जो भी है 26 लेटर है इस सबको याद रखना है जैसे A1, B2, C3, D4, E5, F6, G7 ठीक है इस तरह से तो इसको याद करने का सबसे पहला तरीका मैं आपको बताता हूँ जो हम बात करने वाले हैं वो है E जोती क्या है E जोती तो अगर E जोती की बात करें तो E45, J410, O415, T420, Y425 आपको याद रखना है E जोती तरह पांच, दरह 15, 25, 25, 5, 10, 15, 25, 5, 10, 15, 20, 25, E5, J, 10, O, 15, T, 20, Y, 25 क्लियर तो याद में इस होती है उसके अलावा इतना से आपको क्लियरेंस सारा नहीं हो पाएगा इसलिए इस सब के लिए आपको एक नय पैटर्न बताया गया है तो चलिए बात करते हैं पहला है जैसे की A B C D E यानि पांस तक आपको इसी तरह बहुत ज़्यादा प्रोब्लम नहीं होता है याद रख सकते हैं A B C D 12345 उसके बाद आते हैं 6 क्या है 6 ठीक है यानि एक के बाद क्या हैगा एफ एफ फोर फिक्स याद कैसे रखेंगे एफ फोर फिक्स ठीक है फिक्स इंडिकेट करता है 6 को फिक्स और 6 जाद रखो फिक्स और 6 एफ फिक्स यानि 6 एफ क्या हो गया 6 ठीक है G7 G7 ग्रूप्स का नाम सुना होगा आपको G7 से में लर्न होते रहता है तो G7 अगर एट की एच की बात करें तो एच पर इस तरह हाइफल लगा दे तो यह एट की तरह दिखने लगेगा है ना अगर एच पर हाइफल लगा दे बाइधर एच पर इस तरह से हाइफल लगा दे तो यह किस तरह से दीखेगा एट की तरह कि ओके यहां पर वापस देखते हैं कि यहां पर देखिए एफ ठीक है एफ फोर फिक्स और फिक्स किस चीज को इंडिकेट करता है देखिए ग्रूप से तो जी सेविन अगर बात करें तो होगा अगर एच पेट थोरी इस तरह की हम बाहर लगा देते हैं उपर नीचे दोनों तो यह एट की तरह दिखने लगेगा इसलिए एक लूकिन लाइट-एट-एट लूकिन लाइट-एट-च लूकिन-लाइट-एट 8, H किस तरह से दिख रहा है, 8 की तरह, ठीके, अब बात कर रहे है, I, J, K की, I, J, K, ठीके, ठीके, ठीनो है, I know, जमू एन कश्मीर में, 10, 11 गोलिया रोज चलती है, I know, I know, यानि I क्या हो गया, 9 हो गया, I know, J, 4, जमू, एन कश्मीर, K, 4, काश्मीर, ठीके, J, 4, जमू, K, 4, काश्मीर, 10, 11 गोलिया रोज चलती है, तो, J, 4, जमू, 10, K, 4, काश्मीर, 11 जमू, 10, काश्मीर, 11 यानि J, 4, 10, K, 4, 11 I know, I for know, ठीक है, J, 4, 10, K, 4, 11 जयान से देखना, I क्या है, 9 है, 9, I know, तो यानि I किस चीज को इंडिकेट करता है, 9 को, I, 9, J, जमू, K, काश्मीर, 10, 11 गोलिया चलती है, यानि J, 4, 10, K, 4, 11, उसके बाद आते है, L, क्या आते है, L, L for Lion, Lion, Lion को देखते ही, 12 बज़ गए, L, को देखते ही, 12 बज़ गए, यानि L for 12, Lion को देखते ही, क्या हो गए, 12 बज़ गए, ठीक है, मेरा, 13, मेरा, 13, ध्यान देना, मेरा, 13, aim for मेरा, 13, तो मेरा, 13 की अगर बात कर रहे है, यानि, aim जो है, वो क्या है, 13 है, इसमें नंबर कौन सार है, 13, मेरा, 13, ध्यान से दो, मेरा, 13, ठीक है, तो aim क्या होगे, 13, 30, और एक चीज और समझना होगा, कि जितने भी first letter है, जैसे, कोई भी first letter हो, जैसे, यहाँ पर बात कर रहे है, a, plus z की, ठीक है, 1 plus 26, यानि, 27, ठीक है, लियान दो, इदर, अगर बात कर रहे है, कि जो भी later है, यानि first और last, जो भी आप रख लो, ठीक है, तो यानि, a क्या होगा, a और z को add कर रहे है, एक concept समझेगा, a और z को add कर रहे है, a क्या है, 1, z क्या है, 26, टोटल क्या होगा, 27, ठीक है, उसी तरह, b और y को add करेंगे, तो, b to y 25, क्या होगे, 27, यानि, first और last को add करते है, तो आता है 27, ठीक है, यानि कि, अगर, left to right जाते है, और right to left आते है, ठीक है, left to right जाते हैं, right to left आते हैं, उसका sum कितना आ रहा है, 27, तो अगर, माल लिजे हमारे पास, सीधा में कोई 2 है, तो उल्टा में क्या होगा, 27, minus 2, यानि, 25, है, अगर सीधा में कोई 3 है, C है, ठीक है, तो उल्टा में क्या होगा, 27, minus 3, क्या होगा, 24, तो जो 24 पे है, वो 3 का उल्टा है, ऐसे बोल सकते हैं, ठीक है, तो चलिए इसको देखते हैं, जैसे यहाँ पे 3 है, C, ठीक है न, इधर ले 3, काउंट करो, 1, 2, 3, 24 आ रहा है, यहाँ से काउंट करो, 1, 2, 3, उल्टा में, तो इधर ले, सीधा चल रहे है, 1, 2, 3, इधर ले, अगर हम उल्टा चलेंगे, 1, 2, 3, तो 3 है 27, दोनों क्या रहा है, इक्वल आ रहा है, यानि कि 1st और लास्ट को जब भी सम करेंगे, तो क्या हैगा, 1st प्लस लास्ट, 1st प्लस लास्ट, इसकोल टू 24, समझना, तो किसी भी, क्या भी हम निकाल सकते हैं, इस तरह से, तो यहाँ पे जो है, एम 13, प्वाइंट पर आ जाते हैं, एम क्या है, 13 है, एम क्या है, 13 है, तो एम 13 है, तो एम क्या होगा, 27-13, यानि 14, एम के बाद क्या आता है, एम, ठीक है, एम क्या होग जाएगा, 14, ठीक है, एम क्या है, 14 है, कैसे 27-13, क्योंतों यह दोनों मीड में आते हैं एम और इन क्या है मीड में बिल्कुल बीच में अब आते हैं ओ आरेस ओ आरेस एमन ओ आरेस टीक है ओ और इस की बात करते हैं तो बोल सकते हैं कि 15 और 18 साल के बच्चे को ओ आरेस पिलाते हैं ठीक है 15 और 18 साल यानि 15 ठीक है ओ 18 आर इस क्या होगा अथार के बाद आर के बाद क्या आता एस यानि एस 19 ठीक है अब आते हैं ओ के बाद पी क्यू ओ के बाद क्या है पी क्यू क्यूंकि 15 अथार उनिश्ट तो देख लिए 16 सात्रा हमने देखा नहीं तो पी क्यू ठीक है पी क्या हो गया 16 साल का प्रींच 17 साल के क्वीन से साधी करेगा 16 साल का प्रींच 17 साल के क्वीन से साधी करेगा 16 साल का प्रींच 17 साल के क्वीन से साधी करेगा पी शोलन क्यू सत्रा ठीक है पी शोलन क्यू सत्रा इसके बाद आते हैं होगे 15, 16, 17, 13, 19, 15, O, 18, R, 19, H O, R, S, 15, 18 साल के पच्छों को पिलाते हैं ठीक है पी प्रींस 16 साल का प्रींस 17 साल के क्वील से साधे करेगा पी शोलन क्यू सत्रा ठीक है अब आते हैं A, C, A, C, T में A, C, A, C, T में 19 बीस का फर्क है A, C, A, C, T में 19 बीस का फर्क है अब आते हैं 20 के बाद 21 यानि you give me 21 you give me 20 21 you give me 21 क्या है 21 है 21 तो you क्या हो गए 21 ठीक है अगर भी की बात करे भी हम दो हमारे दो हम दो और हमारे दो यानि की भी क्या हो गया 22 इसके बाद आते हैं 23 W तो W को बोलते है किसी को 24 गहंटा काम नहीं करना चाहिए चाहे वो 23 गहंटा कर ले किसी को 24 गहंटा काम नहीं करना चाहिए चाहे वो 23 घंटा कर ले यानि W क्या होगा 24 नहीं होगा नहीं तो कट गया 24 नहीं होना चाहिए ठीक है 24 घंटा काम नहीं करना चाहिए चाहे वो 23 घंटा कर ले यानि W क्या होगा 23 होगा 23 अब 24 घंटा नहीं X क्या है नहीं यानि यानि क्रोस से क्रोस क्या होगा एक पोगा यानि 24 तो लास्ट में आता है y z 2526 समझ भी आई बाते तो एक से जेत्तक आप सभी याद रख सकते हैं एस से जेत्तक सभी याद रख सकते हैं आप इस्ट्र से ठीक है तो एक बार और recap कर लेते हैं ठीक है A B C D 5 तब तो हो गया 6 4 fix यानि F 6 ठीक है G 7 ठीक है H look like 8 I know ठीक है जम्मू और कास्मीर में रोज 10 इगारों गोलिया चलती है ठीक है तो J 4 10 K 4 11 ठीक है उसके बाद आते हैं लाइन को देखते ही 12 बज गया L4 12 ठीक है मेरा 13 मेरा M4 मेरा यानि M4 मेरा 13 तो M क्या हो गया 13 ठीक है और 24 माइलेस 13 इसकोल टू 14 24 7 सरी 27 माइलेस 13 इसकोल टू 14 क्योंति फर्स्ट और लास्टा संथ क्या होता है 27 यह भी कॉंसेप्ट बरकाम आएगा 15 और 18 साल के बच्चों को ORS पिलाते है 15 और 18 साल के बच्चों को ORS पिलाते है 15 O 18 R R के बाद क्या आता है S 19 ठीक है A C और S T में 19 20 का फर्क है A C 19 ठीक है T 20 हो गया A C और A C में 19 20 का फर्क है 16 साल का प्रिंच 17 साल के क्विंच से साधे करेगा P 16 Q 17 ठीक है U give me a kiss U यानि U क्या होगा 21 U give me a kiss V 2 और 2 ठीक है क्या होगा हम दो हमारे दो भी क्या हुआ हम दो हमारे दो तो 2-2 कितना होगा 22 यानि B 22 ठीक है W 23 किसी को 24 घंटा काम नहीं करना चाहिए W 24 नहीं 23 चाहे वो 23 घंटा कर ले यानि W क्या होगा 23 और 24 क्या होगा X क्योंति नहीं क्रोस का साइन है क्रोस यानि 24 Y 25 और Z 26 तो आपको याद हो गया होगा और यह 23 में आपको बहुत सादा याद हो जाएगा अगर तोटल याद भी नहीं हुआ एक बार में तो दो चाहर प्रेतिस करेंगे तो यह तूजे आपको याद हो जाएगा ठीक है बाकी यह कॉंसेप्ट को भी थोरा ध्यान में रख लेते हैं इसके बाद से आप काउंट कर सकते हैं इतना बीच-बीच में पता है तो आपको इसके बाद सबसे बड़ी चीज होती है यह तो हो गया उसके बाद हम आते हैं रिवर्स क्योंकि आपको यह साम याद रखेंगे ठीक है राइट तू लिफ्ट कैसे याद रखेंगे चलिए आते हैं राइट तू लिफ्ट जैसे यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं A का opposite का है चेट B का opposite Y C का opposite X D का opposite W E का B F का U G का T H का S इसी तरह से opposite है इधर से यह क्या है वन टो थिरी फोर फाइब शिक्स सेवन एट नाइन टेन ठीक है 11 12 13 14 15 16 और इसी तरह यहां से उल्टा है 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 इस तरह से है अब समझे बात को अगर माल लीजिए हमें निकालना है ठीक है 6 का अपोजित में क्या है तो 6 के अपोजित में पहले नंबर हम जानेंगे उसके बाद आराम से आप काउंट करेंगे तो 6 का अपोजित यानि 27-6 is equal to 21 ठीक है तो 21 6 का अपोजित 21 6 किस के लिए था fix यानि f fix for 6 यानि f का अपोजित क्या होगा ठीक है f का अपोजित क्या होगा तो हमने बोला था 21 के लिए u keep me 21 यानि u तो f का अपोजित कौन होगा u होगा देखे f का अपोजित कौन है u है f का अपोजित कौन है u है है की नहीं है तो f u उसी तरह किसी का भी ले सकते है जैसे e का देखते है तो e क्या है 5 e क्या है 5 है clear अगर 5 है तो इसका आप ओजित देखेंगे 27-5 27-5 तो 27-5 देख रहे हैं तो क्या होगा 22 होगा 22 ठीक है बोले ac और 22 बोले थे ना तो 22 के लिए क्या बोले था अपर 22 22 ठीक है भी हम बोले थे भी के लिए हम दो हमारे दो हम दो हमारे दो हम दो हमारे दो हम दो हमारे दो ठीक है हम दो हमारे दो तो यह हो गया भी यह क्या पोजित में क्या होगा भी हम दो हमारे दू उसी तरह अगर जेक की बात करें तो जेक क्या है टेड है जेक क्या है टेड है तो इसका पोजिट क्या होगा 27-10 ठीक है तो 17 ठीक है 17 क्या होगा हमने बोला था 16 साल का प्रींस 17 साल के क्वीन से साधी करेगा यानि क्यों क्या है 17 जेका पोजिट में क्या होगा क्यों तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं और इसको याद रखने का भी तरीका है कि आप कैसे याद रखें त्यान दिजिए देखें देखते हैं अजीज नाम का लड़का अजीज नाम का लड़का बॉय था अजीज नाम का बॉय था जिसका EBS का पेपर था उसके बाद भी वो फाल्तु मूवी देखने चला गया अजीज नाम का बॉय था जिसका EBS पेपर था उसके बाद भी वो फाल्तु मूवी देखने चला गया साथ में क्रेट्स और ड्यू लेकर गया साथ में क्रेट्स और ड्यू लेकर गया क्यूंकि वो अपने आपको ग्रेट सबज़ता था उसको लगता था कि वो बहुत महान है वो अपने आपको ग्रेट्स समझता था इसी बज़र से उसकी EBS का पेपर था और फिर भी वो फाल्तु मूवी देखने चला गया ठीक है ग्रेट्स अपने आपको क्यों समझता था क्योंकि हाईयर सेकेंडरी और इंटर के इजाम में उसके अच्छे मार्च आए थे इसलिए वो अपने आपको ग्रेट्स समझता था लेकिन हुआ क्या रिजल्ट आएं वो फेल हो गया और उसके पैरेंस बहुत गुस आए क्योंकि उसका पेपर था वो फाल तो मैं भी देखने चला गया तीक है उसके बाद उसकी जंगल क्वीन से साधी करा दी गई किसे साधी करा दी गई तो उसने अपने लिए कूरता पैजामा बनाया अब कूरता पैजामा के साथ साथ उसने लोटो का सूज लोटो का सूज मंगाया किसका सूज मंगाया लोटो का और लोटो का सूज पहनके वो मैन बन गया क्या बन गया मैन बन गया यानि जेंटल मैन बन गया मैन तो था ही ठीक है तो अब इसको अपोजित को थोरा ध्यान से दे A Z A का पोजिट क्या हुआ Z Y B Y E B E B क्या होगा इसका E B ठीके Y क्या तो होगया E B अब कौन मुवी देखने चला गया Fall 2 मुवी देखने चला गया Fall 2 You If Fall 2 ठीके उसके बाद आते हैं Cracks क्या लेकर गया था वो Cracks C X Cracks क्या लेकर गया था वो Cracks लेकर गया था C X जाम दो C और X उसके बाद आते हैं वो साथ में क्या लेकर गया Cracks के साथ D D W या देखके जाओ D W देखे D के अपोजिट में कौन है W D W ठीके वो अपने आपको क्या समझता था Grace समझता था G T ठीके Q समझता था क्योंति उसके Higher Secondary में अच्छे इजाम आए गये थे H4 Higher Secondary ठीके Higher Secondary में अच्छे माज़ आए थे उसके और Inter I और R Inter ठीके Inter I और R I का अपोजिट R उसकी साथे किसे हो गए Jungle Queen से J का Q अपोजिट J का अपोजिट Q J का अपोजिट Q अब Jungle Queen से बंदे की साधी हो रही है तो इतना तो बनता है थी कुर्टा पैजामा पेहने ठीके तो K P K का अपोजिट क्या हो गया P K P समझ गए अब आते हैं अब कुर्टा पैजामा के साथ उसने लोटो का सूज पेहना किसका लोटो इल ओ लोटो अब लोटो का सूज पेहन के वो जेंटल मैन बन गया ठीके एम इल तो इस सम में जितने भी अपोजिट हैं जो वर्ड लिखे हैं अप्रोश्मेटली सम में देखो फरस्ट और लास्ट है ठीके फरस्ट और लास्ट जो सेकेंड वर्ड लिखे हैं जो वर्ड हमने जो दो वर्ड है जैसे हाईयर सेकेंडरी है तो हाईयर का ये सेकेंडरी का जैसे नुमुकलेचर में नाम करण होता है जंगल का जे क्वीन का क्यू उर्टा का क्ये परिचामा का प्यू ठीक है बाकी सब देखो फर्स्ट और लास्ट है सिर्फ EBS को छोड़के EBS में E का अपोजिट में B है एस नहीं है ध्यान देओ इस बाग को ठीक है ये भी भूल सकते है तो E का अपोजिट में यहाँ पर क्या है भी है एस नहीं है क्लियर होगी पॉइंट तो इस तरह से अपोजिट वर्ड याद रख लेंगे ठीक है अगर आपको सिर्फ नम एक याद है उसका पोजिट जानना है तो आपको उससे भी पता चल जाएगा जैसे कि हमने अपोजिट किया ठीक है 27 माइनस करते हैं अगर यह ल राइट करेंगे तो राइट को लेफ्ट हमें एंसर में मिल जाएगा ठीक है अगर लेफ्ट करेंगे यह तो राइट तो लेफ्ट एंसर में हमें मिल जाएगा चली ध्यान देते हैं कोई वी एक वर्ड ले लो जैसे कोई 13 है ठीक है मेरा 13 मेरा 13 तो एम क्या है 13 है तो इसका अपोजित देखना है ठीक है तो 27-30 क्या हो गया 40 तो 14 पे कौन आता है कि इन आता है 14 पे कोन आता है यानि एम का अगर हम अपोजित देखें यानि यह लेफ्ट से राइट जाते हैं लेफ्ट से राइट जाते हैं ठीक है तो ठीक पे क्या आ रहा है यह मारा उसी तरह, राइट से जब लिफ्ट आएंगे, नहीं दिख रहा है, अब दिख रहा है, लेट से राइट जाएंगे, 13 आया, ठीक है, एम, 13 पे कौन आया, एम आया, उसी तरह, जब राइट से लिफ्ट जाएंगे, राइट टू लेफ्ट ठीक है तो 27 मैंने 13 क्या हुआ 14 यानि इन आएगा ठीक है क्या आएगा इन आएगा तो यह भी यूज़ कर सकते हैं ठीक है तो यह तो concept था इस पर हम लोग कुछ questions करेंगे ठीक है next class के अंदर इसी पर बहुत सारा खोच्चाच करेंगे ठीक है तब तर के लिए बाए बाए टेक किया ठीक है अल्दवेश्ट कर दो